हेलो दोस्तों, किताब पढ़ना हमारे स्टूडेंट लाइफ में सबसे ज़रूरी होता है, लेकिन क्या आप सही तरीके से किताब पढ़ते हैं और सही चीज़ों से आप किताब पढ़ के फ़ायदा ले पाते हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको यहाँ पर आज पाँच तरीके बताऊँगा जिसके ज़रिए आप किताब पढ़ने की अपनी कैपेसिटी को जो है बढ़ा सकते हैं, बहुत ही इफ़ेक्टिव कर सकते हैं और जिसका आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा एग्ज़ाम में। सबसे पहली चीज़ ये है, अगर आपको reading पसंद नहीं है, आपको किताब पढ़ने की हैबिट नहीं है, तो आप उन चीज़ों से शुरुआत कीजिए जो अच्छी लगती हैं। जैसे आपको मान लीजिए कि english है, साइंस है, एसएसटी है, हिंदी है, ये सब्जेक्ट बुक की reading करनी होती है, क्योंकि आप बुक की reading करेंगे तभी आप जो आप जो नया पैटर्न है exam का उसमें तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं तो उसमें किताब के बीच से कहीं से भी कुछ भी पूछ लिया जाता है। तो ज़रूरी है कि आपको किताब की डेप्थ नॉलेज जो है बुक में होनी चाहिए। आसान बुक उठाइए पढ़ने के लिए, जैसे आपको जिसमें इंटरेस्ट हो, जैसे हिंदी की स्टोरी बुक है या english की स्टोरी है, उसको उठाइए, थोड़ा-थोड़ा पढ़िए, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट जो है पढ़िए, आपको जितना अच्छा लगता है उतना ही पढ़िए। दूसरी चीज़, आपके पास एक पेंसिल होनी चाहिए पढ़ते समय। आप देख सकते हैं, पेंसिल से आप उन चीज़ों को निशान लगाते जाइए, अंडरलाइन कीजिए और मार्क कीजिए जो आपको इम्पोर्टेंट लगती है। शुरू-शुरू में अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं और एकदम से पढ़ना शुरू करेंगे, आपको समझ में ही नहीं आएगा कि क्या चीज़ निशान लगाना चाहिए। तो मैं इसके लिए आपको बता दूं कि आप कोई भी जैसे एसएसटी की बुक पढ़ रहे हैं तो आप उन चीज़ों को निशान लगाएंगे जो डेट्स हैं, जो डेट्स हैं, किसी का नाम है, कोई इवेंट है, जैसे मान लीजिए हिस्ट्री की बुक पढ़ रहे हैं तो कोई लड़ाई के बारे में है तो उसके बारे में आप निशान लगा लेंगे, ये दूसरी चीज़ हो जाएगी। तीसरा, पहली बार जब आपने बुक को पढ़ा तो आप कैजुअली पढ़िए, पूरा जो है reading कर जाइए, ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, ठीक है। लेकिन उस चीज़ को आप दोबारा पढ़िए और जब आप दोबारा पढ़ेंगे तो आपको जो है चीज़ों को थोड़ी दोबारा गहराई से समझने में मदद मिलेगी, आप उसको ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। और जो चीज़ें आपने पहले पढ़ी थी उसमें फिर फिगर आउट कीजिए कि कौन सी चीज़ जो है ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, कुछ ज़्यादा काम की है, उनको निशान लगाइए। इसके अलावा आप बुक में देखिए कि बुक में लास्ट में कौन से क्वेश्चंस दिए गए हैं। अगर आप क्वेश्चन पहले देख लेंगे तो आपको पता रहेगा कि आपको क्या आंसर जो है वो उसमें ढूंढना है। तो जी, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, फिर आप उसको जो है आंसर्स को देखिए या उसके अंदर देखिए। इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चंस है, शॉर्ट क्वेश्चन कहीं से ही बन जाते हैं। जैसे साइंस की बुक है, साइंस में आपको किसी भी पैराग्राफ से किसी भी बात के लिए एक शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, चार ऑप्शन वाले। तो इसके लिए आपको जो है बुक में ध्यान से पढ़ना चाहिए। चौथी चीज़, जो टीचर्स आपको बताते हैं स्कूल में या ट्यूशन में या कहीं भी, आप उन चीज़ों को ज़रूर मार्क कीजिएगा, उन चीज़ों को ज़रूर निशान लगाइएगा, क्योंकि किताब जिनमें जितने पेज हैं, मान लीजिए एक चैप्टर में बीस पेज हैं, बीस के बीस इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं जो इंपॉर्टेंट होती हैं, वो टीचर्स को एक्सपीरियंस से मालूम होता है कि कौन सी चीज़ exam में पूछी जा सकती है, कौन सी नहीं पूछी जा सकती है।
तो अगर आप टीचर्स क्या कह रहे हैं उस बात को सुनेंगे और उन चीज़ों को साथ के साथ निशान लगाते रहेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। आप कम मेहनत में जो है ज़्यादा मार्क्स जो है वो ला सकते हैं। और पांचवी सबसे इम्पोर्टेंट, अगर आप बुक्स खरीद रहे हैं तो आप नई बुक्स खरीदने की बजाय पुरानी बुक्स खरीदिए। सेकेंड हैंड बुक्स खरीदने का फ़ायदा क्या होता है, आपसे पहले जिस बच्चे ने उस किताब को पढ़ा है, अगर उसकी book reading की हैबिट होगी तो उस किताब में उसने निशान लगाए होंगे। तो जब आपको पहले से ही निशान लगाया हुआ है तो आपको पढ़ के निशान लगाने की मेहनत बच जाएगी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thanks for watching this video.